नमस्कार उत्राखन साइन्स एजुकेशन रिसर्ट सेंटर में आप सभी का स्वागत है योसर्क राज्य में प्राध्योग्य की आधारित विज्ञान शिक्षा सुलब करवाने हेतु कृत संकल्प है आज के इस तक्नीकी युग में शिक्षा पद्दती में सम्मेक बदलाव की आवश्यक्ता को ध्यान में रखते हुए शिक्षा के सभी स्तरों तक ICT के समावेश से और विशेशग्यों के माध्यम से विक्सित इकंटेंट सुदूर चात्रों एवं अध्यापकों हेतु उपलब्ध करवाया जा रहा है हमारा विश्वास है कि इकंटेंट एक मुल्यवान संसाधन के रूप में आपके चिंतन कौशल एवं रचनात्मक्ता में वृध्धी करने में सहायक होगा धन्यवाद आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार मैं दॉक्तर मन्जू सुन्द्रियाल आप सभी लोगों का यूसर साइंस स्टूडियो में हार्दिक स्वागत करती हूँ आज हमारे व्याख्यान स्रंकला की कड़ी में हमारे मध्य में प्रॉफेशर लोकेश गंभीर जो की SDRR इन्वस्टी में R&D शेल और Department of Biotechnology में डीन के पत्पर वहाँ पे है मैं डॉकेश गंभीर जी आपका हमारे साइंस स्टूडियो में हार्दिक स्वागत करती हूँ आपका जो स्पेशिलाइजेशन है वो Biotechnology, Nanobiotechnology और Mycology में है और आपके Outstanding Contribution के लिए आपको कई Awards और सम्मानों से आपको सम्मानित किया गया है और आपके काफी अंतरास्टिय और रास्टिय जनरल्स में Research Papers Publish है मुझे लगता है आपका जो आज का Lecture होगा हमारे जितने भी स्टूडेंट से हमारे स्रोतागण है उनके लिए काफी benefits होगा और उसमें क्या career opportunities हैं इससे आपको जानने का मौगा मिलेगा इसके साथ ही मैं आपका यहां पर हमारे स्टूडियो में पुन है हार्दिक स्वागत करती नमस्कार मैं हूँ डॉकेश गंभीर आज आपके सम्मुक अपना Lecture प्रस्तूत करूँगा जिसमें topic है Bioinformatics अब Bioinformatics के बारे में हम इस Lecture के अंदर scratch से लेके advanced पार्ट तक हम पूरा discuss करेंगे Bioinformatics क्या है किसलिए applicable है बार्वी से लेके higher education से लेके PhD तक और उसके उपरांत भी Bioinformatics का उप्योग कैसे किया जाता है Bioinformatics ने आज की research को आज की hospital research को आज की cell based research को कैसे simplify किया है उस सारे parameters को हम एक एक करके देखेंगे साथ ही साथ उसमें क्या future prospects है कैसे हम एक biology field को लेके Bioinformatics में जाके अपना career कैसे बना सकते है उन सब चीजों को आज हम अपने lecture के माधियम से आपको अफगत कराएंगे और उमीद है कि by the end of this lecture we will be having a complete deliberation and understanding की हम कैसे perform करते हैं यह subject को. Okay, so today we will be discussing regarding the Bioinformatics. अब Bioinformatics से मतलब क्या है, Bioinformatics का मतलब यह है definitions तो आपने बहुत सारी सुनी होंगी, definitions के अलावा अगर हम layman language के अंदर बात करें कि Bioinformatics है क्या, यह एक mixture है, जहां पे we are talking about the IT, Information Technology, Biology की concepts होते है, Information Technology होती है, इसके अंदर लगने के लिए mathematical test होते है, साथ-साथ में जो data आ रहा है उसका analysis किया जाता है, अब इन चारों को इखटा करके अगर मैं एक subject का formulate कर दूँ, तो उसे कहा जाता है Bioinformatics, कुछ भी ऐसा advanced नहीं होता, सारे basic concepts को लेके, आज के जो advancement है, उनको उस पर लागू करके एक नया consortium बनाया जाता है, जो की easily आपको concept समझने में, उस समझे हुए concept का applied part laboratory में लाने के लिए design के जाता है, तो इस course के खतम होने तक, इस lecture खतम होने तक, आप क्या सीखोगे, आप यह सीखोगे कि Bioinformatics क्या है, आप कुछ-कुछ sites के बारे में जानोगे, कुछ-कुछ tools जो आपको freely available है scientific community के द्वारा, वो पहचानोगे कि उनका use कैसे किया जाता है, Bioinformatics को हम आज की research के अंदर, आज के job prospects के अंदर, चाहे वो government jobs हों, चाहे research jobs हों, चाहे diagnostic jobs हों, चाहे hospital based jobs हों, उसमें हम कैसे लेते हैं, हम एक traditional concept कि मैंने अगर biology लिये, तो मैं need की परिक्षा देके doctor बनूँगा, उस concept और axis के against में जाके, अपना carrier कितने अच्छी तरीके से बना सकते हैं, और कौन-कौन से biomes होते हैं, उन सब aspects को touch करते हुए, यह particular course हमारा चलेगा, जिसको हम नाम दे रहे है, Bioinformatics का, अब Bioinformatics के अगर हम बात करें, तो शुरुवात कहां से हुई, सब ने 12 में, 11 वी में यह पढ़ा है कि Genetics क्या होती है, Genetics के अंदर Mendel के बारे में सब ने पढ़ा है कि Gregor Mendel ने Genetics के concept design किया और कैसे उन्होंने phenotype और genotype के बारे में बताया, तो उस concept को लेके अगर हम आगे चले, तो जब सारे genotype बने, जब 1952 औ 1903 पर में DNA की discovery हुई, उसके बाद 1980 के दशक के अंदर आके DNA का sequence पता लगा, तो यह ज़रूत हुई कि अगर मैं कोई काम कर रहा हूँ, अगर मैं कोई DNA के उपर काम कर रहा हूँ, इंडिया के अंदर, और मेरा है कली काम कर रहा है USA के अंदर, और दोनों ही अगर एक ही topic के उपर काम कर रहे हैं, तो सारे resources waste हो रहे हैं, ऐसा कुछ क्यों ने design किया जाता international community में, जहां पे एक, एक ही platform के उपर, across the globe, जहां-जहां research हो रही है, उसे समावेश करके प्रस्तुत किया जाए, और वो एक student, जो कि 6th class से लेके 12th class तक जब interest शो करता है, उसको भी accessible हो, accelerated form में, तो उसके लिए bioinformatics का design किया गया, जैसे ही DNA की discovery हुई, हमें पता चला कि DNA के अंदर क्या-क्या sequences होती है, उसका molecular structure क्या होता है, हमारा next step क्या गया, हम उस DNA को लेके ये पता लगा सकें, कि जितनी भी diseases, जितने भी बीमारियां humans के अंदर आ रही हैं, उनका अधार क्या है, उनका कारण क्या है, अगर कारण पता लग गया, तो उस कारण के against में, दवाई बनाना, medicine बनाना, detect करना, सब कुछ असान हो जाता है, अब पिछले दो सालों में, तीन सालों में हमने देखा, कि pandemic शब्द सब को समझ में आया, कि pandemic होता क्या है, coronavirus के बारे में सब ने सुना, coronavirus होता क्या है, जबकि वो 2003 से prevalent हैं, उसके अललग variants हमने देखे हैं, कैसे हमने coronavirus के against vaccines बनाई, इतनी जल्दी हम कैसे सक्षम हुए कि उसके against vaccines बनती है, तो वो यह जो concepts को लेके advancement आई, biotechnology के अंदर, bioinformatics के अंदर, उस चीज़ को complete understand करना, आज की तारिक में बहुत जरूरी होता है, अब अगर हम इस slide की बात करें, तो इसमें हो क्या रहा है, एक cell है, cell के अंदर complete एक sequence चल रही है, उस DNA sequence से कुछ protein मन रहा है, अब disease का नाम है sickle cell anemia, जो सबने school level पर पढ़ा होता है, तो उसके अंदर, एक simple transition की वज़े से, glutamine, amino acid, अगर दूसरे में change रहता है, wellin में, तो complete protein structure ही change रहता है, अब जब हम इतने molecular level पर concepts को discuss कर सकते हैं, तो हम ऐसा क्यों नहीं कर सकते हैं, कि इन सारे concepts को लेके, एक collective platform बनाया जाए, जहां पर IT का emeligation हो, और इन concepts के लेके ही, हम सारी चीज़ें discuss करना है, start करें, तो जैसे जैसे advancement चलती गही, हमें ये पता चलता गया, कि हमारे अंदर जो DNA है, जो genes है, वो कैसे कारे करते हैं, कैसे उनका duplication होता है, और उन duplication से जो data निकल के आता है, उन data को हमें कैसे characterization करना है, अब अगर हम chronology की बात करें, तो chronology के अंदर ये सारी चीज़ें start होना शुरू हुई 1952 के बाद, 1952 के बाद discovery स्टार्ट होते होते, complete हमारे पास उस DNA को पढ़ने की शमता आई 1980 में, तब सब ने ये decide कि 1980 के बाद, अब हम हमारे human में जो पूरा DNA है, उसको हम पूरा sequence करेंगे, उसको पढ़ेंगे, पूरा उसका analysis करेंगे, और बताएंगे कि इसके अंदर कौन कौन से genes होते हैं, ये काम शुरुवाद हुआ 1990 में, नब्बे से लेके 15 साल का target दिया गया, लेकिन जैसे जैसे engineering advancement होता गया, वो target 13 साल के अंदर ही खतम कर दिया गया, अब जब ये शमता हमारे पास आ गई कि हम ये पढ़ सकते हैं कि DNA क्या है, तो ये जरूत हुई कि अगर हम sequence बनाते जाएंगे, पढ़ते जाएंगे, तो एक ऐसा platform होना चाहिए, जहां पे ये सारी information store हो, अब अगर आपको किसी को ये देना है कार, कि आप ऐसा कुछ design कीजि है, कि हम सारी चीजें एक जगे store कर सकें, जैसे अगर मुझे किताब लेनी है, तो मैं कहां जाता हूँ, college में या university में, मैं library में जाता हूँ, वहाँ पे library के अंदर collection है, तो वहाँ से किताब निकाली जाती है, वैसे ही, ये एक responsibility किसको दी जाए, जब ये design हुआ, तो ये पत protocol को follow करते हुए, जब भी किसी बच्चे का जन्म होता है, अमेरिका के अंदर, वहाँ से लेके, उसके मित्यु तक, वो कितनी बार doctor के पास गया, उसको कौन-कौन सी दवाई मिली, कैसे उसको treatment हुआ, उसको पूरा database maintain करके रखते हैं, तो जब वो already इस database को maintain कर रहे थे, तो biotechnology के अंदर community ने बोला कि उनी को responsibility दी जाए, कि वो जितना भी data है, एक ऐसा platform बनाए, कि एक जगे constant store हो सके, तो उसको देखते हुए, जो जैसे-जैसे algorithm मनी, तो NLM ने सबसे पहले design किया, protein data bank, उन्होंने एक consortium बनाया है, जिसको नाम दिया गया NCBI, NCBI का मतलब होता है, National Center for biotechnology information, जो की hosted है in NIH, National Institute of Health, जो की situated है Bethesda, Maryland में, तो NCBI एक platform है, एक आप अगर Google के अंदर जाके search करेंगे NCBI, तो जो पहला hit आएगा, उसको आप open करेंगे, तो आप उसकी website पे जाएंगे और देखेंगे, कि उसके अंदर अलग-अलग databases, अलग-अलग information store है, जैसे हम library में जाके पड़ते हैं, वैसे ही वहाँ पे literature database है, जिसके अंदर में क्या-क्या advancement हो रहे है, अभी कौन-कौन सी books है, वो सब भी available है, तो वैसे ही जब NCBI बना, NCBI बनने के बाद जितनी भी sequences हैं, वो सारी NCBI में store करी गई, और आज की तारीक में भी, NCBI ही सबसे major platform है, जो बहुत सारे database क store करता है, अब database होता क्या है, तेखो database बहुत simple सी चीज है, अगर मैं define करूँ that library is a database of books, तो database क्या है, एक type का collection है, जहाँ पे specific information store की जाती है, आप उस information को किस तरीके से group कर रहे हो, ये define करता है कि database कौन सा है, अब मैं किसी library में गया book किताब लेने के लिए, मैंने बोला मुझ आपने जो information दी, उसको लेके अपने racks में जाएगा, वहाँ से किताब निकल के आपको दे देगा, तो अच्छा database क्या कहलाता है, अच्छा database वही है, जो properly marked हो, उस marking को biotechnology के अंदर हम बोलते है, annotated, और साथ-साथ जितनी भी information है, उसको अच्छे से grouping करके रखी हो, तो NCVI जो center है हमारा, उसके अंदर जो हमारा DNA, RNA का database है, उसे हम बोलते है, Genbank, इसी तरह जो अलग-अलग databases है, जो हम use करते हैं, उसके कुछ-कुछ examples होते हैं, उसके कुछ-कुछ examples होते हैं, जिसके अंदर European Molecular Biology Laboratories है, जिसके अंदर European Bioinformatics Center है, वहाँ पर database को host किया जाता है, इसके अलाव हम इस particular work को आगे लेके जाते हैं, तो जब हमें DNA पता लगा, तो अब हमारा next step यह था, कि अगर हमें DNA पूरा पता लग गया है, तो इस DNA के अंदर ऐसे कौन-कौन से हिस्से हैं, जिनको मैं बोल सकता हूँ, कि यह particular हिस्से, यह particular parts किसी disease को cause करते हैं, क्या इन से कुछ protein बनता है, और अगर protein बनता है, तो वो protein किस तरीके से behave करता है, यह सारी information एक segment से एक जगे store हो, इस concept के साथ हमें एक platform चीए था, जो कि bioinformatics ने provide किया, अब मैं इन database को use करके क्या-क्या चीज़े कर सकता हूँ, तो example कुछ यहां पे quoted है, कि हम क्या-क्या कर सकते हैं, हम evolutionary studies जो पढ़त कर सकते हैं, कि हम यह देखना चाहरे है, कि एक species कैसे evolve हुई, या हम किसी genome के बारे में पूरा investigation करना चाहरे है, कि chromosome कौन सा है, इस location क्रोमोजोम का कहां पे है, किस location के अंदर कौन सा gene मौझूद है, या हम किसी function के बारे में बात कर रहे हैं, कि माली जे diabetes है, मुझे यह देखन के अंदर कौन कौन से genes involved है, कौन कौन से protein involved है, तो मुझे testing नहीं, मुझे database में जाके देखना है कि कौन कौन से protein involved है और मैं उन में से इसको target कर सकता हूँ, तो इसलिए database बहुत ज़रूरी है, चाहे वो RNA का database हो, चाहे CDNA का database हो, हमें एक particular sequence का information, identification, सब चीजे एक ही जगे पे चाहिए है, इसलिए हम उस sequence database को access करते हैं, और उस sequence database में हम यह देख भी सकते हैं कि कैसे evolution के time पे, with the period of time कहां पे कैसे changes आए, जिसकी वजह से particular disease onset हुई, जैसे cancer की बात करते है, एक normal इंसान में cancer develop हुआ, क्यों develop हुआ, कि क्या ऐसे current है, क्या हां पे किस जगे mutation हुई, जिसकी वजह से वो particular disease का onset हुआ, यह सारी information आज की तारीक में एक particular databases में available रहती हैं, हमें जब भी कोई biotechnology के अंदर अपना carrier form करना होता है, तो हम यह देखते हैं, हम किस particular molecule के उपर काम कर रहे हैं, हम उस molecule के बारे में पूरी history अब तक जित्ती भी research investigation हो रखिये, हम उसे search करते हैं, and then we go ahead with our experiments, before this bioinformatics क्या होता था, कि मैं hit and trial method करता था, कि मेरे पास अगर कुछ molecule मुझे ढूनना है, diabetes के अंदर या cancer के अंदर, तो मैं n number of test लगाऊंगा, तब जाके मुझे को result मिलेगा, अभी मुझे सारे results एक जगे पता हैं, तो मैं उनकी screening virtually करता हूं, और फिर limited test लगाते हैं, जिसकी वज़े से हमें आगे जाके help मिलती हैं, ठीक है, अब इसके अंदर जो हम बात करते हैं, जो sequence present है DNA की, वो actually है क्या, DNA एक genomic content की form में बात करते हैं, तो आपको database के अंदर मिलता क्या है, आपको उसकी पूरी sequence मिलती है, वो किस तरीके से structure में fold होता है, वो मिलता है, उसमें क्या-क्या molecular function है, क्या pathways है, किस cell type में है, क्या वो protein अगर में बात कर रहा हूं, या gene की में बात कर रहा हूं, उसका product क्या liver में बनेगा, क्या heart के अंदर बनेगा, क्या lungs के लिए oriented रहेगा, या किसी specific tissue में रहेगा, या किसी abnormality में, या किसी disease के अंदर वो protein का function रहेगा, तो ये सारी चीज़े मुझे आज database में available रहती हैं, single click पे आप सारी चीज़े इसके अंदर देख सकते हैं, इसके अलावा क्या ये particular protein जो है, वो पिछले 100 साल के अंदर evolve हुआ है, जैसे अभी मैंने example लिया था Corona virus का, हम इतनी जल्दी Corona virus के against vaccine में सक्षम क्यों हुए, क्योंकि हमें पता था कि वो अल्रेडी 2003 में, दीन में Corona ready family से हमें epidemic आया था, उसके बाद वापिस से 2007-2011 में हमने उसका outbreak देखा, तो उसके बारे में जो information थी, वो कैसे evolve किया, कैसे Corona virus पहला case आने के बाद, कैसे different different variants है, उसका evolution that can also be studied by the bioinformatics, तो इस तरीके से हम database की बात करते है, कि database की जो entries होती है, left hand side और right hand side में describe होती है, left hand side में annotation जो हमने describe किया, कि marking होती है और right hand side में उसका description होता है, इस तरीके से एक-एक entry को manually check करके number दिया जाता है, और उसे उस platform के अंदर store किया जाता है, जिससे कि आप आश्वस रहते हैं, कि इसमें कोई भी गलत entry incorporate नहीं की गी है, इसलिए manually इसको review किया जाता है, जितने भी databases हैं, उनको अलग-अलग set के अंदर आप cluster करते हो, जैसे अगर ऐसे कुछ databases हैं, जहां पे आप domains की बात कर रहे हो, jeans की बात कर रहे हो, mapping की बात कर रहे हो, इसे कुछ information हैं जहां पे आप सिर्व genome, dna और rna की बात कर रहे हो, उनको एक जगे रखते हो, और अगर taxonomically है तो उनको एक जगे रखते हूँ अब जो NCBI की हमने बात करी वो NCBI का layout इस तरीके से दिखता है NCBI का पुरा heads आपको इस slide के अंदर नजर आ रहे होंगे कि उसमें क्या क्या चीज़े है अगर मुझे कुछ पढ़ना है कुछ किताब को free में access करना है तो वो literature में जाए जाता है अगर मुझे genome के बारे में पढ़ना है तो genome में जाऊँगा disease के बारे में पढ़ना है तो मेरे पास उसके अलग से databases है अगर मैं एक student हूँ और student के तोर पे मुझे biotechnology लेके आगे training modules के अंदर जाना है तो इंकी तरफ से अलग trainings भी provide की जाती है मुझे एक protein के बारे में test करना है तो उसका protocol क्या होगा वो protocol की sheets protocol का पूरा description उसका database collection है enzyme कैसे काम करता है उसका pathway का description से कौन-कौन से cell signaling इसके अंदर काम करती है वो complete description इसके अंदर दिया होता है तो पूरी consortium का collection आपको एक site के अंदर मिलता है that is called as national center for biotechnology information which is hosted in US अब NCBI का जो mission बना जब NCI को बनाया गया तो उनको इस direction मिले कि आपको इसके अंदर क्या-क्या काम करना है तो जो इनका primary काम है जो इनका main काम है वो यही है कि जितने भी experience हैं जितने students हैं चाहे वो graduation level पे हो चाहे post graduation हो चाहे doctoral हो उनको workshops, meetings, literature इन सब में information प्रवाइड करके उनका skill level इंप्रूव करना ताकि biotechnology की जो research है वो अच्छे तरीके से ethically govern की जा सकी दूसरा सबसे महत्वपूरिंग का aim यह है कि जो information है वो information हर जगे accessible हो जिसके वज़े से अगर कहीं एक काम हो रहा है तो वो दूसरे corner में repeat ना हो resources waste ना हो जब information एक ही आनी है तो resources भी conserve किये जाए तो इस phenomenon को कि अगर मैंने sequence मैं अगर कुछ काम कर रहा हूँ इंडिया के अंदर मैंने अपने results निकाले और results को मैंने एक जगे जाके store कर दिया database में अब वो result अगर US में accessible नहीं है किसी के पास तो हो सकता है वो भी उसे replicate करे अब उसे accessible करने के लिए हम जब networking की बात करते हैं वैसे ही बातकलोजी के अंदर तीन database Europe, Data Bank of Japan and NCBI ये तीनो के तीनो sharing mode के अंदर sequence share करते हैं जिसे हम बोलते हैं SRS sequence retrieval system एक database को अगर मैं search करूँँगा तो मेरे पास जितने भी database हैं उनकी information एक ही जगे पे link रहेगी इस प्रावधान को इस system को हम बोलते हैं open source software called as sequence retrieval system वैसे ही उसी के type में जो NCBI sharing concept को use करता है जो browser को use करता है उस browser का नाम होता है entrance database हम जब भी search करते हैं तो entrance के through ही NCBI के अंदर search perform की जाती है एक search engine की तरह ये work करता है और अगर आप left hand panel में देख रहे हैं तो उसमें आपको दिखा हो और मिल रहा होगा कि entrance सिर्फ एक tool है complete NCBI के अंदर जो एक gateway एक search engine की तरह आपको अंदर different different categories के अंदर लिके जाता है जब हम database के बात करते हैं तो gene के बाद जब हम दूसरे step पे आगे जाते हैं तो बात करते हैं protein की अब protein के protein में क्या है कि protein के अलग-अलग आपको structure मिलते हैं इसलिए categorization different रहता है तो जो broad category है तो it is called as biological database biological के अंदर अगर मैं बात करता हूँ sequence की तो दो चीज़े मेरे पास आती है protein sequence और nucleic acid sequence nucleic acid sequence में तीन prominent database की हम बात करते हैं Genbank जो की United States में है NCBI में hosted है दूसरा DDBJ that is DNA Data Bank of Japan hosted in Japan EMBL is European Molecular Biology Laboratories इन तीन का responsibility होती है की DNA database को maintaining किया जाए protein की बात करें तो protein का जो primary non redundant database है that is called as SwissProt translated EMBL इन का composite database मिल के बनता है Uniprot तो हम जब भी किसी protein के बारे में सर्च करते हैं तो हम protein database के अंदर SwissProt के अंदर सर्च करते हैं क्योंकि SwissProt is manually reviewed and manually annotated Apart from this अगर मुझे कुछ protein का complete structure देखना है की कैसा structure देखता है तो मैं यूज करता हूँ protein data bank that is PDB दूसरा आता है SCOP and CAT तो ऐसे categories में कुछ examples आपके सामने प्रस्तूत हैं जो biological database के हैं इसके हलावा भूँ सारे examples हैं जो specialized form में हम इसको use करते हैं जैसे जैसे entries आती जाती हैं उन entries को पहले as a scientist, as a researcher, as a student अगर मैं submit कर रहा हूँ तो जहां पर submit किया गया वहां का reviewer उसे पहले check करेगा completely annotate करेगा उसकी marking करेगा और अगर sequence सही पाए गई तो उसे database के अंदर publicly host किया जाएगा ताकि सब उसे देख सके इस तरीके कर जो पहला database आज हम देख रहे हैं वो है Genbank Genbank is a DNA database जो NCBI में host किया जाता है इसको जब हम open करते हैं तो उसके बारे में complete description आपको देखने को मिलता है इसकी site के ओपर अगर आप वेब address भी देख रहे हैं तो वहाँ पर लिखा हुआ है NCBI.NLM.NIH.GOE क्या मतलब हुआ इसका इसका मतलब बहुत सिंपल है NCBI Genbank present है National Center for Ballot Technology Information NCBI में जो की present है एक campus जिसे बोल जाता है National Library of Medicine विच इस सिचुएटेड इन एंटायर National Institute of Health जो कि है Government Organization है इस तरीके से web address design रहता है और इस तरीके से Genbank का complete description आपके पास available रहता है तो हम जब भी biology के अंदर search करते हैं किसी भी gene के बारे में तो हम सबसे पहले Genbank में जाते हैं और उसके बारे में search करते हैं मान लिजे मुझे search करना है amylase जो सबसे common gene है जो हमारे saliva के अंदर रहता है तो भी मैं इस Genbank के अंदर left hand side में एक panel है right hand side में एक panel है left hand side बता रहा है कि right hand side क्या है left hand side is marking जिसे हमने discuss किया annotation right hand side क्या है उसका description तो इस तरीके से हम पूरा उसका description पढ़ते हैं और last में जाके हमें जो ये GATC, ATGC दिख रहा है ये actually DNA का sequence होता है जिसे हम इस्तमाल में करते है DNA के अंदर 4 nucleotide होते है सब ने पढ़ा है कि ATGC दो purine होते हैं, दो primidine होते हैं और इनी की combination के साथ पूरा DNA बनता है और इनकी sequence के alteration के साथ ही complete proteins की coding की जाती है हमारे पूरी body के functioning और working के अंदर ATGC का ही role play किया जाता है तो हम किसी भी gene को जब access करते हैं तो आज की तारी में experiment से नहीं bioinformatics में जाके हम किसी भी segment को निकाल के utilize कर सकते हैं experimentally तो सारी information एक जगे प्रस्तुत होती है अब पूरी information पढ़ने के बाद एक question मैंने प्रस्तुत किया इसके बारे में आप सोचिएगा कि एक abrexin एक दवाई है chemotherapy में हम काम मिल लेते है abrexin मिल लेते है मुझे अगर ये पता करना हो कि abrexin जब body में जाता है तो body में कैसे काम करता है जिसकी विए से cancer abrogate हो जाए या cancer कम हो जाए यानि cancer cells मर जाएं ऐसा ये क्या काम करता है तो मैं क्या करूँगा अगर मैं traditional science follow करूँ तो मैं जाऊंगा abrexin लोगा मैं cells निकालूँगा cell के ऊपर test करूँगा बहुत सारे experiment लगाऊंगा अगर 1000 target है तो मुझे 1000 experiment लगाने पड़ेंगे तब जाके मुझे कोई एक मिलेगा लेकिन बाइंफर्मेटिक्स के वे से हम ऐसा नहीं करते हम क्या करते हैं हम उस particular target का structure निकाल लेते हैं और computer के अंदर simulation करके उस particular abrexin दवाई को उस target से match करते हैं तो 1000 की matching करने में मुझे अगर 3 दिन लगे उसमें से मैंने select कर लिया 100 को और उन 100 के साथ मैं experiment लगाऊँगा मेरी lab के अंदर तो मेरा जो 1000 experiment 2 साल में खतम होने थे वो 100 experiment 6 मेने में खतम होके जल्दी से जल्दी मैं ये पता लगा पाऊँगा कि ये दवाई कैसे काम करती है और यही कारण है कि आज के आज के दौर के अंदर हम एक दवाई की testing की कि वो कैसे mechanism find out करते है हम बहुत जल्दी कर सकते है उसी का ही एक example है EBI European Bioinformatics Institute जो की EMBL के अंदर hosted है और सबसे अच्छा center माना जाता है for for complete bioinformatics studies. In fact, EMBL European Molecular Biology Laboratories जो Hiddleberg Germany के अंदर है ये one of the premier institutes है अगर Biology के अंदर हमें high end research और बहुत ही एक अच्छा lucrative career बनाना है with a very handsome package, this is one of the major centers. और आपको जानके बहुत कुशी होगी कि वहां पे बहुत से Indian students ही यहां से transition लेके वहां जाते है periodically इनकी training and opportunities open होती है where everybody can apply with the holding of master's degree and can go ahead for the training and for the training sessions. Then protein एक gene की बात करी, अगर हम protein की बात करें तो Uniprot, Uniprot सबसे अच्छा database है protein information के लिए, मुझे किसी भी enzyme के बारे में पढ़ना है, मुझे किसी भी protein के बारे में पढ़ना है, मुझे किसी भी receptor के बारे में पढ़ना है, किसी भी hormone के, proteinaceous hormone के बारे में पढ़ना है, तो मैं complete rely करता हूँ on Swiss prot. Swiss prot पर rely क्यों करते हैं? सिर्फ red वालों को देखिए, manually annotated, automatically annotated. जब तक manually check करके, review करके sequence नहीं आई, तब तक वो Swiss prot में present नहीं है. अगर कोई भी information Swiss prot में present है, तो मतलब वो verified है. Swiss prot, prot मतलब protein, Swiss मतलब Switzerland. Switzerland के अंदर European Bioinformatics Institute present है, इसलिए उस particular database को tag दिया गया as Swiss prot. इस तरीके से कुछ इसकी window आपको देखेगी, जब भी आपको select करेंगे, किसी भी gene को select करेंगे, पूरा panel खुलेगा, जहां पर red circle है, वहां पर entry है, आप उस entry को open करेंगे, तो complete इस type का आपको page मिलेगा, left side में हमेशा annotations होती है, right side में description होता है कि protein कैसे काम कर रहा है, देखिए last में आपको उस protein की sequence मिल रही है, L for leucine, V for valine, Y for tyrosine, D for glutamic acid, henceforth यह पूरी sequence आपको मिल जाती है, और उसके अंदर जितना भी कार अब तक किया गया है, जितने भी papers प्रेजेंट हैं, जितना भी literature है, उन सबकी linkages आपको यहां पर provide की जाती है, इस तरीके से जब basic database आते हैं, तो इन basic database को लेके advanced database बनाए जाते हैं, जब आप biotechnology को as a subject opt करते हो, तो उसके अंदर एक component आता है bioinformatics जहां पर आपको इनकी सब की पूरी जानकारी provide करी आती है, मैं अगर किसी domain पर काम कर रहा हूं, मानलो मैं किसी organism पर काम कर रहा हूं, मैं mouse के उपर काम कर रहा हूं और mouse के protein को cluster करके मैंने एक database बनाया, जहां पर सिर्फ mouse की information present है, तो उसे एक special database के तौर पर categorize की आता है, वैसे ही drosophila के उपर अगर मैं काम कर रहा हूं तो अगर मुझे drosophila का genome देखना है तो एक database है, flybase इस तरीके से categorization के जाता है कि हमने अपनी सहुलियत के लिए जितनी भी information available थी, उनको एक function के basis पे, categorization के basis पे tag करके cluster कर रखा है और अल्लग information source मना रखे है, उसी में अगर structure की बात करें हम, तो एक होता है protein data bank, protein data bank के अंदर जितने भी protein से, उनका three dimensional structure मिलता है, अब three dimensional structure क्या होता है, एक protein cell के अंदर, बनने के बाद, कैसे fold होके अपनी shape लेता है, उसे हम बोलते है, three dimensional structure, तो बार बार मुझे structure के लिए protein को isolate करने की need नहीं होती, एक बार अगर structure हो गया, तो मैं computer modeling के थूँ, उसे simulate कर सकता हूँ, और उसके अंदर कहां कहां, कौन से drug fit हो सकता है, उसकी studies कर सकता हूँ, और उस studies के basis पे, जो fit होते हैं, उनको मैं experimentally identify करता हूँ, so what exactly do, we do in bioinformatics, इस information के साथ, हम actually करते क्या है, bioinformatics में, देखिए, यह chart बनार के रखा है, बहुत simple chart है, कि जब मुझे सारी चीज़े पता लगए, कि कौन से sources कहां पे, तो अब मैं करूँ क्या उस information का, बहुत से simple चीज़ हम करते हैं, हम complete DNA एक cell से निकालते हैं, उस DNA को, एक cell के अंदर, जो पूरा DNA है, वो पूरी information code करता है, उस particular organism के लिए, हम उसको छोटे-छोटे टुकडों में तोडते हैं, वो टुकडे जो टूटे, उनको एक organized section के अंदर हम linearize करते हैं, कि randomly तोडने के बाद, उन्हें एक straight linear sequence के basis पे किया जाए, फिर हर टुकडे को further छोटे-छोटे टुकडों में जो की manage कर सके, हम हमारी lab के अंदर उससे करते हैं, उन्हें हम कहते है shotgun clones, और उन shotgun clones को हम read करते हैं by scientific techniques, read करने का मतलब reading में आपको 4 के 4 basis जो है वही मिलेंगे, पर उनकी sequence different होगी, अब जब हमारे पास उन छोटे टुकडों की shotgun clones की, जब हमारे पास sequence आ गई, अब हम उस data को analyze करते हैं, और उनको एक linearize sequence के अंदर लग आते हैं, तो यानि कि जो उपर का genomic DNA है, वो हमने पूरा पढ़ लिया, assembly तक आते आते, और इन सब stages के अंदर different techniques involved होती हैं, जो कि biotechnology की base रहते हैं, और यही काम होता है हमारा bioinformatics का, कि जो data आया है, उसे कैसे हम analyze कर सकते हैं, और उस analyze करने के बाद उसे कैसे cluster कर सकते हैं, यह major work के जाता है, हमारे bioinformatics में, अब यह image, एक pictorial image है, जो आपको बता रही है, कि जैसे टुकड़े आते हैं, तो complete टुकड़ों को जब हम linearize कर देते हैं, तो कैसे information available होती है, तो जैसे हम Google में search करते हैं, Google is a browser, तो उसमें आप कुछ भी information search कर सकते हो, वैसे ही अगर मुझे DNA, genome, biotech, इनके बारे में कुछ अगर search करना है, तो मैं genome browser use करता हूँ, उस genome browser में just a representation की कैसे information आती है, अब यह पूरी information, जितने भी आपको black spots दिख रहे हैं, हर एक black spot, एक information code करता है, आप उपर वारी line अगर देखेंगे, position search के नीचे जहां पर highlighted है, वो है आपके अंदर जो chromosome है, उसका साथवे number का chromosome और उसके सिर्फ एक pocket में जितनी information stored है, छोटे से pocket में जो information stored है, वो यहां पर information की form में, representation की form में available है, वैसे ही complete evolution कैसे चलता है, यहां पर example लिया है हमने influenza virus का, क्योंकि हम coronavirus के बारे में बहुत पिछले तीन साह से जान चुके हैं, तो हम यहां पर influenza virus के बार पर देखा गया, 2009 में भी, और subsequently 1979, even 1976, 79, 98, 2001, 2009, इन में complete outbreak देखा, तो आज की तारिक में अगर कोई outbreak होता है, तो मेरे पास पूरी 40 साल की history available है, कि पहले यह molecule कैसा था, with time इसमें कैसे mutation हुई और कैसे अब यह molecule आया, तो जो भी चीज constant होगी, मैं उसे target करके, अपना एक drug उसके against design कर सकता हूँ, तो मुझे जितने भी mutational analysis है, जितने भी नए organisms आते है, duty mutations, उन सब के बारे में evolutionary relationship भी cover कर सकते है, with the help of bioinformatics, और उतना ही नहीं, हमारे अंदर कैसे functions, phenotype regulate होते हैं, वो भी हम govern कर सकते हैं, कैसे हम एक particular दवाई को response देते हैं, हर एक body का, हर एक individual का अपना एक response आता है, एक particular drug के अंदर, तो वो response कैसे govern होता है, कैसे कुछ individuals के अंदर aging बहुत जल्दी हो जाती है, कैसे कुछ individuals के अंदर aging delayed रहती है, कैसे किसी environment के अंदर allergy हो जाती है, कैसे अगर आपने कुछ vaccination लगाया, तो उसके अंदर allergic response आते हैं, यह सारी चीजें, कैसे हमारे cell के अंदर governed होती हैं, वो सारी चीज आपको इस particular information center of power informatics के अंदर completely मिलती हैं, जो की regularly, every day, every time, whenever there is an information which is released, is duly updated on these websites and on these databases. अब जब हम बात कर रहे थे protein की, तो protein का जो structure actually दिखता है, वो इस तरीके से दिखता है computer के अंदर, हम उस structure का पूरा simulation करते हैं, green color में और red color में दोनों ही protein है, हम ये पता लगा सकते हैं कि क्या हमारे cell के अंदर ये दोनों protein एक साथ मिलके कुछ काम करेंगे, इसके लिए मुझे experimental evidence directly जाने की ज़रूत नहीं है, मैं अपने simulation में ही पता लगा सकता हूँ, कि whether these two protein gonna dock together, क्या वो दोनों मिलके काम करेंगे, join करेंगे, कितनी probability है कि ये दोनों एक दूसरे साथ मिल जाएंगे, कितनी probability है कि क्या ऐसे कोई दवाई है जो हो सकता है, ये disease causing protein हो और इसके बीच में रोक सके, तो ये सब studies हम by informatics के थूरू perform करते हैं, चाहे वो हमारा mutation analysis हो, चाहे chromosome analysis हो, चाहे chromosome mapping हो, इसके अलावा जो और informations आती है, जो आपके carrier से परवे करती है, वो होती है, जैसकि मेरे पास कई बार ऐसे cautions आते हैं, कि मैंने 12th biology की है, मुझे biotech में जाना है, मुझे biology में जाना है, पर मुझे ये समझ नहीं आ रहा कि मैं किस university में जाऊँ, मैं किस carrier को opt करूँ, तो उसके लिए कैसे आगे काम किया जाएं, बहुत simple सी बात है, आपके पास Google है, Google scholar है, उसमें आप search कीजिए, उसमें अगर मान लीजे, मैंने search किया XYZ university, तो मुझे उस university में जो काम किया जा रहा है, उसकी complete scientific credential की detail मुझे मिल जाती है, मुझे कोई किताब पढ़नी है, वो किताब भी मुझे पूरी freely available हो जाती है, तो इस तरीके से जितने भी preprints हैं, जितने भी academic publishers हैं, या universities हैं, उनके द्वारा जो research की जारी है, कि कौन सा domain मेरे interest के हिसाब से ठीक रहेगा, कौन सा domain मेरे choice के हिसाब से आगे जाना चाहिए, university कौन सी मुझे opt करनी चाहिए, तो search जब आप करते हैं, तो search करने के बाद ऐसा panel आता है, मैंने X को search किया, मेरे पास ऐसी listing आ गए, तो मैं ये देख सकता हूँ कि XYZ university के अंदर कितने publication है, कितने लोग उनको site कर रहे है, क्या relevant research चल रही है, तो मुझे लिए वहाँ जाना ज़्यादा अच्छा है, जहाँ पर relevant research चल रही है, तो मुझे exposure ज़्यादा मिलेगा, ठीक है, क्या-क्या और चीज़े मैं इससे retrieve कर सकता हूँ, मैं ये भी देख सकता हूँ कि उस university के कितने collaboration है, उस researcher के कितने collaboration है, कितने लोग उसको देख के पढ़ रहे हैं और इतना ही नहीं, मैं ये भी देख सकता हूँ कि उस particular topic को, अगर मैं opt करना चाहता हूँ किसी particular domain को, तो उसको कितनी बार search किया गया है, कितने citations हैं, क्या H index है, तो वो complete चीज़े मुझे इसके अंदर information के form में मिलती है, क्या मैं कोई book ले सकता हूँ, क्या ये books available हैं जो domain मैं choose कर रहा हूँ, मैं इतना financially सक्षम नहीं हूँ, कि मैं 15-15,000 के कितावे लेके पड़ूँ, तो क्या ऐसा मुम्किन है, कि online available है, वो freely, तो yes, you can search it on Google search, you can search in different databases, बहुत सी, बहुत सी नहीं, in fact 90% in the above books are freely available, जो कि पढ़ाई जाती हैं, तो इन सब को search करके, you can come across कि कौन से freely available हैं, कौन सा domain मैं चूज करूँ, और bioinformatics के अंदर, plethora of books, plethora of literature is available, आपको बस ये decide करना होता है, कि आपके past, doctor, traditional by practice, MBBS, MD, इनके अलावा भी एक line है, इनके अलावा भी ऐसी lines हैं, जहाँ पे आपको government jobs, private jobs, industrial jobs, academic jobs, NGO-based jobs, easy transition from India to abroad, उसके doors, हर तरीके से open रहते हैं, तो वो barrier जो है, वो barrier आपको खतम करना होता है, तो इस तरीके से अगर हम बात करें, कि क्या avenues की बारे में हम बात करें, तो avenues में, broad category में बात करें, तो biology लेके, अगर आप B.A.C. और M.A.C. करते हैं, चाहे वो bio-tech में हो, चाहे microbiology में हो, चाहे specialized bio-informatics में भी हो, तब भी आपके पास बहुत सारे avenues रहते हैं, इंडिया के अंदर, अगर आप देखोगे, तो make-in India का नाम सब ने सुना है, make-in India के अंदर, bio-technology is the only biological sector, which is related to the technology, उसकी site पे, अगर आप जाके देखेंगे, तो आपको complete avenues provide की जाते हैं, bio-tech के अंदर bio-informatics एक sector है, bio-tech बहुत बढ़ा amrela है, उसमें bio-informatics एक sector है, इसके लवा जितनी भी pharmaceutical companies है, उसके 2000 से उपर, अगर हमारे पास pharmaceutical companies हैं, सब के अंदर R&D sector है, चाहे वो Novartis हो, हो, चाहे वो CIPLA हो, चाहे वो Biocon हो, चाहे वो Bharat Biotech हो, चाहे सेरियम institute हो, इन सब के अंदर आपको jobs मिलती है, lucrative jobs मिलती है, industry के अंदर, फिर वो चाहे bio-informatics sector हो, चाहे chemical engineering का sector हो, चाहे herbal sector हो, चाहे cosmetic industry हो, there are plentiful of options, in industrial sector, apart from this, specialized government jobs मिलती है, Department of Atomic Energy में, OCS के form के अंदर, आपको directly master's के बाद, scientist के तरी recruit किया जाता है, not only this, food cooperation of India में jobs निकलती है, not only this, agriculture research scientist की jobs निकलती है, जहाँ पे master's के बाद, आप directly applicable होते हो, apart from this, जितनी भी academic jobs है, आपके competitions लगते हैं, NET, junior research fellowship, CSIR, JRF, ICMR, DBT, GATE, Department of Atomic Energy, ARS, आप कोई भी एक competition निकलती हो, इतने options किसी आप स्रीम में अवलेबल ही निकलती है, आप अगर कोई सा भी एक competition निकलती है, आप अगर कोई सा भी एक competition निकलती है, then government pays you fellowship for higher studies, not only this, जितने भी CSIR institutes है, ISER सैं, NIPERS है, IIT है, Centering Universities है, वो रगुलर्ली अपने प्रजेट के अंदर, JRF and SRS की पोस निकलती है, you are applicable in that also, so it depends upon your choice, your zeal, your dedication to pursue a career. ऐसा नही है किसी बीलोजिका मतलब है कि हमें MBBS doctor, MD doctor ही बनना है, there are plenty full of branches, which provide you lucrative opportunities to build a stable and lucrative career with high packages and with the fame that you have desired for, तो इसलिए, what you have to develop, you have to go for creativity, जेतना advancement है, उसको adapt करना पड़ता है, अगर Newton शेव को गरते वे कुछ नहीं सोचता, तो आज शायद आपको gravity के concepts भी नहीं पता लगते, तो यही होता है कि आपको अपने लिए creativity instill करनी पड़ती है अपने अंदर ही, so that is all from my side, we will be meeting in the next lecture, please stay tuned and do search all the parameters, what I have spoken to, इनको साइट पे देखिये, सर्च केजिये, online इसको पढ़िये, तो आपको उसमें और अच्छा इंटरेस्ट आएगा, Thank you, thank you so much.